Bhanwar Meghwanshi एक सामाजिक और राजनैतिक कार्यकर्ता हैं।
जाति का जो अनुभव है, छुआछूत का अनुभव, ये तो बहुत बचपन से हमारे यहाँ आ जाता है। क्योंकि जैसे ही हम समझने लगते हैं तो हमें ये एहसास कराया जाता है कि थोड़ा दूर बैठना है, पानी पीना है तो ऊपर से कोई पानी पिला रहा है, स्कूल में जा रहे हैं तो आपको अगली लाइन पंक्ति में बैठने के बजाय कोशिश की जाएगी कि पीछे की पंक्ति में बैठें। खाना खा खा रहे हैं बच्चे तो वो कहेंगे कि थोड़ा दूर आप बैठिए। हम स्कूल के ग्राउंड में हमारे भूगोल के टीचर आते थे और वो पढ़ा, वो हमको खेलने के लिए इकट्ठा करते थे, व्यायाम करवाते थे, कुछ गाना वाना करवाते थे। तो नहीं समझ में आया कि क्या क्या किया जा रहा है। तो उनको लगता था कि बच्चे लोग हैं, सारे इकट्ठा होते हैं और घंटे भर के लिए खेलते। तो वो तो उनको तब समझ में आया जब साल भर बाद वहां झंडा लग गया भगवा, और मैंने गणवेश पहन लिया, नेकर और सफेद कमीज और लाठी लेकर के जिस दिन मैं घर से पहली बार निकला तब उनका रुख बदल गया। तब उन्हें लगा कि ये केवल खेल नहीं रहे, ये कुछ और खेल चल रहा है। वो समझते थे, मैं तो नहीं समझता था। तो उन्होंने उस समय से मुझे फिर टोकना शुरू कर दिया, रोकना शुरू कर दिया, टोकना शुरू कर दिया। लेकिन मैं तब तक साल भर मुझे हो चुका था और मैं सातवीं क्लास में आते आते पांचजन्य का पाठक बन गया था और मेरे दिमाग में कई चीजें भरने लग गई थी। तो जस जितना पिताजी टोकते थे, रोकते थे, मुझे लगता है कि हाँ ये तो रोकेंगे ही, क्योंकि कांग्रेसी हैं, देशद्रोही हैं, ये तो गांधी को मानते हैं, नेहरू को मानते हैं, जिन्होंने देश को बंटवारा किया। तो मेरे को तेरह चौदह साल की उम्र में ये भावनाएं अपने आप घर करने लग गई, क्योंकि वही हर दिन हम सीखते थे, वही बात हम हर दिन करते थे। और वही ये बातें भी शुरू हो गई थी कि अहिंसा जो है वो कायरता है। भारत की हजारों साल की जो गुलामी है उसका कारण भी ये अहिंसा है, क्योंकि कलिंग के युद्ध में अशोक, सम्राट अशोक ने जो अहिंसा धारण किया उसकी वजह से हम कमजोर होते गए और बहुत कमजोर होते होते बाद में आजादी के आंदोलन में गांधी जी ने जो अहिंसा का व्रत लिया और उन्होंने एक तरीके से भारत के बहुसंख्यक हिंदू समाज को कायर बनाने का काम किया। तो अहिंसा मेरे लिए कायरता की परिभाषा के साथ जीवन में शुरू हुई।
अब शाम के वक्त में यात्रा आई, उसमें साधु संत थे, सेवा भारती के लोग थे, विश्व हिंदू परिषद के लोग थे, Rashtriya Swayamsevak Sangh के लोग थे। और ये यात्रा का कार्यक्रम पूरा होने के बाद में जब मैंने उनसे खाने के लिए निवेदन किया, रात को लगभग साढ़े नौ बजे की बात होगी, तो मुझे सेवा भारती के जो जिला प्रमुख थे उस समय नंदलाल जी भाई साहब, वो एक तरफ ले गए, कंधे पे हाथ रखा और उन्होंने कहा कि बंधु आप तो जानते हैं कि हमारा हिंदू समाज कितना विषम है, हम तो आपके यहाँ खा लेंगे खाना, कोई दिक्कत नहीं है, आपके साथ एक थाली में खा सकते हैं, आप हमारे यहाँ खा सकते हैं, लेकिन ये जो साधु संत है इनको थोड़ा सा दिक्कत हो सकती है, क्योंकि ये किसी Dalit के घर अभी तक खाए नहीं कभी इन्होंने पहले। तो वो Dalit सब तो इस्तेमाल नहीं करते थे। उन्होंने कहा किसी भी वंचित बंधु के यहाँ इन्होंने खाया नहीं है, तो ये आप ऐसा कीजिए इसको पैक करके दे दीजिए, अगले गांव में जाके खिला देंगे। तो उनका मकसद ये था कि बिना उनको ये बताए कि ये मेरे घर पे खाना बना, हम खिला देंगे। तो मेरे लिए ये बहुत एक तरीके से मुझे शॉक्ड करने वाला अनुभव था। हाँ, उन्होंने नहीं खाया यहाँ, लेकिन वो फेंक नहीं सकते। तो मैंने पुरुषोत्तम जी से ये कहा कि आप झूठ बोल रहे हैं शायद। उन्होंने कहा चल के देख लेते हैं। तो हम दोनों मित्र साइकिल पर बैठ करके देखने गए और मैंने वहां जहां ये फेंका गया वहां आ, कुछ खाने के अवशेष जो बच गए थे वो पड़े हुए देखे, चील कौवे उसको खाने को खाए खा रहे थे, चींटियां थी वहां पर। तब मुझे यकीन हुआ कि उनको मेरे यहाँ खाना नहीं था, इसलिए उन्होंने सीधे मना करने के बाद पैक करके ले गए और पैक करके ले जाने के बाद भी खाने के बजाय फेंक फेंक दिया उन्होंने उस खाने को। हिंसा व्यापक हुई है, लेकिन मैं ये मानता हूं कि एक और चीज जो हुई इस दरमियान, क्योंकि हिंसा बढ़ी है इसलिए समाज में अहिंसा की जरूरत बहुत बढ़ गई है। पहले इतनी चर्चा अहिंसा की भी नहीं थी, क्योंकि लड़ाई किसी मसले का हल नहीं हो सकता है। लड़ाई खुद एक मसला है, हिंसा खुद में एक बहुत बड़ी समस्या है। समस्या किसी भी चीज का समाधान कैसे हो सकता है? लेकिन ये जो हम नौजवान पीढ़ी के भीतर भर रहे हैं और साथ में उनको ये भी कह रहे हैं कि अहिंसक होना कायर होना है और हिंसक होना, किसी की जान लेना, किसी का खून पी जाना, किसी से नफरत करना आ, आ, एक अच्छी चीज है या पुरुषार्थ की चीज है, मर्दानगी की चीज है। ये जो मूल्य हम स्थापित कर रहे हैं समाज के भीतर, ये बहुत भयानक गृह युद्ध के संकेत हैं। और अंत में हम शायद रक्तपात के बाद, खून की नदियां बहाने के बाद उस चीज को समझेंगे जिसको हम पहले समझ सकते हैं। और भारत में हिंसा के अहिंसा केवल गांधी जी तक नहीं सीमित है, वो उसका विचार तो बहुत पीछे जाएंगे आप पुरातन चीजों में, तो कई और लोग हैं भारतीय पूरे इस वैचारिक इस चीज में जहां पर अहिंसा की बात की गई। तो उस विचार को हम क्यों नहीं क्यों नहीं ले पा रहे हैं? मुझे ये बहुत कचोटता है और मुझे कई बार लगता है, मैं बहुत मंचों पर आजकल कहते रहता हूँ कि देखिए हिंसा वाली चीज कहीं कही जाएगी तो मैं उसका समर्थन नहीं करूंगा, मैं घर पे बैठ जाऊंगा, मैं एक्टिविज्म से संन्यास ले लूंगा, मैं सामाजिक परिवर्तन के काम से दूर चला जाऊंगा, मैं किसी जंगल में जाके बैठना पसंद करूंगा, लेकिन मैं हिंसा की किसी भी गतिविधि को मैं उसका समर्थन नहीं करूंगा। मेरा मेरा पूरा भरोसा संविधान में, लोकतंत्र में और अहिंसक कार्रवाई में है। वो उसके लिए चाहे सामने स्टेट गोली चला रहा है, जेल ले जा रहा है, फांसी दे रहा है, ये उसके अपने तौर तरीके हैं, वो कर रहा होगा, या कोई आर्मी बना रहा है, कोई जाति कुछ कर रही है, या कोई धर्म कुछ कर रहा है, उससे मैं नहीं सीखूंगा। मेरा ये मानना है कि मैं ये इस पे मुझे पक्का यकीन हो गया कि न तो नफरत, न घृणा और न ही हिंसा कोई चीज को बदल सकती है। संवाद के अलावा कोई रास्ता नहीं है, बात के अलावा कोई रास्ता नहीं है। और बात भले ही वो जो हम जैसे नहीं है, भले ही जो हमारे खिलाफ हैं, हमसे असहमत हैं, उनके साथ कैसे संवाद किया जा सकता है।